हाई एब्रिवन आपका एक न्यू वीडियो में श्वागत है आज की इस वीडियो में हम आपको इना यूएज बोर्ट क्लाज 12 का फुल सॉल्फ टीय में फाइल दिखाए जाएंगी ये वीडियो इना यूएज बोर्ट के सारे स्टुडेंट के लिए है अगर आप यहां से देख कर टीय में बना रहा हैं तो आपको फुल मार्क्स मिलेंगे क्योंकि ये टीचर के द्वारा सॉल्फ कराये गए हैं अगर इस चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सश्क्राइब करें साथ में बेल आइकन को भी प्रेश करें ता लेकिन अगर आपको फुल सॉल्फ टीय में पीडिय फाइल में चाहिए तो आप स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर कॉंटेक्ट करें आपको वहां से मिल जाएंगे तो चले स्टूडेंट हम आपको वीडियो को स्टार्ट करते हैं आपको दिखाते हैं टीय में जब आप अ आपको एक फॉर साइस पेज में लिखना है और सबसे उपर सब्जिक्ट और सेक्षन लिखे उसके बाद आपको कोश्चन लिखना है ब्लैक पैन से उसके नीचे आंसर ब्लू पैन से आपको टीय में बनाते हैं वक्त ध्यान रखना चाहिए आपका हैंड राइटिंग अच का अंसर लिखना है तो उस हिसाब से आपको कुछ डाइग्राम भी बनाना पड़ता है पेज के जिस साइड वाइट होते हैं वहाँ पर आप चाहें तो पैंसल से भी बना सकते हैं या फिर प्रिंट ना निकाल कर भी लगा सकते हैं हम सारे क्वेश्चन का अंसर इसमें कर द चाहिए तो आप स्क्रीन पर दिये गए नंबर से कॉंटेक्ट कर ले आपको मिल जाएंगे अगर इसके अलाएवा टीये में को लेकर कोई भी जनकारी आपको चाहिए तो इस नंबर पर कॉंटेक्ट करें वाटसप के जरिया अगर आप चाहे तो हमारे एक्सपोर्ट ट्रा जाएगा और आपकी घर के एड्रेस पर भिजवा देंगे इससे संबंदीत विसेज जनकारी के लिए कॉंटेक्ट करें वाटसप पर कॉंटेक्ट करने से आपको बहुत जल्द रिप्लाई मिलेगी और आपका जो भी प्रॉब्लम है सॉल्फ किया जाएगा यहाँ पर हाई एबरिवन आपका एक नियू वीडियो में श्वागत है आज की इस वीडियो में हम आपको इना यूएज बोट क्लाश 12 का फुल सॉल्फ टियमे फाइल दिखाए जाएंगी यह वीडियो इना यूएज बोट के सारे स्टुडेंट के लिए है अगर आप यहाँ से हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सश्क्राइब करें साथ में बेल आइकन को भी प्रेश करें ताकि इससे रिलेटेड जितने भी वीडियो आएं उसकी जनकारी आपको मिलती रहें इस चैनल पर सभी सबजेक्ट के टीयमे बनवाएं जाएंगे फ्री इससे मिल जाएंगे तो चले इस्टूडेंट हम आपको वीडियो को वीडियो को स्टार्ट करते हैं आपको दिखाते हैं टीयमे जब आप अपना कोईशन पेपर देखोगे तो वहां पर आपको दो जोड़ी करके मिलेंगे लेकिन आपको उनमेशे कोई एक करना होगा यह आपको एक फोर साइस पेज में लिखना है और सबसे उपर सब्जिक्ट और सेक्षन लिखे उसके बाद आपको कोईशन लिखना है ब्लैक पैंसे उसके नीचे आंसर ब्लू पैंसे आपको टीयमे बनाते वक्त ध्यान रखना चाहिए आपका हैंड राइटिंग अच्छा हो और जहां पर कोईशन वन खतम हो रहा है उसके कुछ लाइन छोड़ कर आपको दुसरा कोईशन लिखना है जिससे टीचर को समझने में आसानी हो जब आपको कोईशन का अंसर लिखना है तो उस हिसाप से आपको कुछ डाइग्राम भी बनाना पड़ता है पेज के जिस साइ एड़ वाइट होते हैं वहाँ पर आप चाहें तो पैंसल से भी बना सकते हैं या फिर प्रिंट निकाल कर भी लगा सकते हैं हम सारे कुछन का अंसर इसमें कर देंगे बस आपका काम यही है अच्छे हैंड राइटिंग में लिखना जिससे आपको अच्छे अंक मिल सके और अगर आपको किसी और TMA का PDF फाइल चाहिए तो आप स्क्रीन पर दिये गए नंबर से कांटेक्ट कर ले आपको मिल जाएंगे अगर इसके अलाएवाँ TMA को लेकर कोई भी जानकारी आपको चाहिए तो इस नंबर पर कांटेक्ट करें WhatsApp के जरिया अगर आप चाहे तो हमारे एक्सपोर्ट ट्राइटर के द्वारा आपका TMA बनवा देंगे बना कर आपके एडरेस पर भेज देंगे मिनिमन चार्ज के रूप में आपसे आपका TMA रेडिक किया जाएगा और आपकी घर के एडरेस पर भिजवा देंगे इससे संबंदित विसे जनकारी के लिए कांट करें वाटसप पर कांटेक करने से आपको बहुत जल्द रिप्लाई मिलेगी और आपका जो भी प्राब्लम है सॉल्फ किया जाएगा यहां पर वीडियो खतम होता है प्लीज सैनल को लाइक करें और सर्सक्राइब करें ताकि नेक्स्ट वीडियो की जनकारी आपके मिलती र इस बोर्ट क्लाश 12 का फुल सॉल्फ टियमे फाइल दिखाए जाएंगी यह वीडियो इना यूएज बोर्ट के सारे स्टुडेंट के लिए है अगर आप यहां से देखकर टियमे बना रहा हैं तो आपको फुल मार्क्स मिलेंगे क्योंकि यह टीचर के द्वारा सॉल्फ कर अगर इस चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सच्क्राइब करें साथ में बेल आइकन को भी प्रेश करें ताकि इससे रिलेटेड जितने भी वीडियो आएं उसकी जनकारी आपको मिलती रहें इस चैनल पर सभी सब्जेक्ट के टिय पीडियो फाइल में चाहिए तो आप स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर कॉंटेक्ट करें आपको वहां से मिल जाएंगे तो चले स्टूडेंट हम आपको वीडियो को स्टार्ट करते हैं आपको दिखाते हैं टीए में जब आप अपना कोईशन पेपर देखो गे तो वहां और सबसे उपर सब्जिक्ट और सेक्षन लिख है उसके बाद आपको कोईशन लिखना है ब्लैक पैंसे उसके नीचे आंसर ब्लू पैंसे आपको टीए में बनाते वक्त ध्यान रखना चाहिए आपका हैंड राइटिंग अच्छा हो और जहां पर कोईशन वन खतम हो रहा ह उसके कुछ लाइन छोड़ कर आपको दूसरा कोईशन लिखना है जिससे टीचर को समझने में आसानी हो जब आपको कोईशन का अंसर लिखना है तो उस हिसाब से आपको कुछ डाइग्राम भी बनाना पड़ता है पैज के जिस साइड वाइट होते हैं वहां पर आप चाहे तो पैंसल से भी बना सकते हैं या फिर प्रिंट ना निकाल कर भी लगा सकते हैं हम सारे कुछन का अंसर इसमें कर देंगे बस आपका काम यही है अच्छे हैंड राइटिंग में लिखना जिससे आपको अच्छे अंक मिल सकें और अगर आपको किसी और टीए में का पीडिय फाइल चाहिए तो आप स्क्रीन पर दिये गए नंबर से कांटेक्ट कर ले आपको मिल जाएंगे अगर इसके अलाइवा टीए में को लेकर कोई भी जानकारी आपको चाहिए तो इस नंबर पर कांटेक्ट करें वाटसप के जरिया अगर आप चाहे तो हमारे एक्सपोर्ट प्राइटर के द्वारा आपका टिये में बनवा देंगे बना कर आपके एड्रेस पर भीज देंगे मिनिमन चार्ज के रूप में आप से आपका टिये में रेडिक warm और आपकी घर के एड्रेस पर भिजवा देंगे इससे संबंदीत विश्ज जञनकारी के लिए वीडियो खतम होता है प्लीज सैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें ताकि नेक्स्ट वीडियो की जनकारी आपके मिलती रहे धन्यवाद इस्टुडेंट हाई एब्रिवन आपका एक न्यू वीडियो में श्वागत है आज की इस वीडियो में हम आपको इना यूएज बोर्ट क्लास 12 का फुल सॉल्फ टियमे फाइल दिखाई जाएंगी ये वीडियो इना यूएज बोर्ट के सारे इस्टुडेंट के लिए है अगर आप यहां से देख कर टियमे बना रहा हैं तो आपको फुल मार्क्स मिलेंगे क्योंकि ये टीचर के द्वारा सॉल्फ कराये गए हैं अगर इस चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सश्क्राइब करें साथ में बेल आइकन को भी प्रेश करें ताक लेकिन अगर आपको फुल सॉल्फ टीयमे पीडिये फाइल में चाहिए तो आप स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर कॉंटेक करें आपको वहां से मिल जाएंगे तो चले स्टूडेंट हम आपको वीडियो को स्टार्ट करते हैं आपको दिखाते हैं टीयमे जब आप अपना कोईशन पेपर देखोगे तो वहां पर आपको दो जोड़ी करके मिलेंगे लेकिन आपको उनमेशे कोई एक करना होगा यह टीयमे आपको एक फॉर साइस पेज में लिखना है और सबसे उपर सबजिक्ट और सेक्शन लिख है उसके बाद आपको कोईशन लिखना है ब्लैक खतम हो रहा है उसके कुछ लाइन छोड़ कर आपको दूसरे कोईशन लिखना है जिससे टीचर को समझने में आसानी हो जब आपको कोईशन का अंसर लिखना है तो उस हिसाब से आपको कुछ डाइग्राम भी बनाना पड़ता है पेज के जिस साइड वाइट होते हैं वहां अच्छे हैंड राइटिंग में लिखना जिससे आपको अच्छे अंक मिल सकें और अगर आपको किसी और टीए में का पीडिया फाइल चाहिए तो आप स्क्रीन पर दिये गए नंबर से कॉन्टेक्ट कर लें आपको मिल जाएंगी अगर इसके अलाइवा टीए में को लेकर कोई भी जानकारी आपको चाहिए तो इस नंबर पर कॉन्टेक्ट करें वाटसप के जरिया अगर आप चाहे तो हमारे एक्सपोर्ट ट्राइटर के द्वारा आपका टीए में बनवा देंगे बना कर आपके एड्रेस पर भेज देंगे मिनिमन चार्ज के रूप में आपसे आपका टीए में रेडिक किया जाएगा और आपकी घर के एड्रेस पर भिजवा देंगे इससे संबंदीत विसे जनकारी के लिए कॉन्टेक्ट करें वाटसप पर कॉन्टेक्ट करने से आपको बहुत जल्द रिप्लाई मिलेगी और आपका जो भी प्रॉब्लम है सॉल्फ हाई एब्रिवन आपका एक न्यू वीडियो में श्वागत है आज की इस वीडियो में हम आपको इना यूएज बोर्ट क्लाश 12 का फुल सॉल्फ टीयमे पीडिया फाइल दिखाए जाएंगी ये वीडियो इना यूएज बोर्ट के सारे स्टुडेंट के लिए है अगर देख कर टीयमे बना रहा हैं तो आपको फुल मार्क्स मिलेंगे क्योंकि ये टीचर के द्वारा सॉल्फ कराये गए हैं अगर इस चैनल पर आप नए हैं तो प्लीस इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सश्क्राइब करें साथ में बेल आइकन को भी प्रेश करें ताकि इस से रिलेटेट जितने भी वीडियो आएं उसकी जानकारी आपको मिलती रहा है इस चैनल पर सभी सब्जेक्ट के टीयमे बनाए जाएंगे फ्री ओफ कोष्ट इस चैनल पर आपको सब कुस फ्री में मिलेगा लेकिन अगर आपको फुल सॉल्फ टीयमे पीडिये फाइल म आपको दिखाते हैं टीयमे जब आप अपना कोष्ट पेपर देखोगे तो वहाँ पर आपको दो जोड़ी करके मिलेंगे लेकिन आपको उनमेशे कोई एक करना होगा यह टीयमे आपको एक फॉर साइस पेज में लिखना है और सबसे उपर सब्जिक्ट और सेक्शन लिख ह उसके बाद आपको कोईशन लिखना है ब्लैक पेंसे उसके नीचे आंसर ब्लू पेंसे आपको टीयमे बनाते वक्त ध्यान रखना चाहिए आपका हैंड राइटिंग अच्छा हो और जहां पर कोईशन वन खतम हो रहा है उसके कुछ लाइन छोड़ कर आपको दुसरे कोई लिखना है तो उस हिसाब से आपको कुछ डाइग्राम भी बनाना पड़ता है पेज के जिस साइड वाइट होते हैं वहां पर आप चाहें तो पैंसल से भी बना सकते हैं या फिर प्रेंट निकाल कर भी लगा सकते हैं हम सारे क्वेशन का अंसर इसमें कर देंगे बस आपका काम यही है अच्छे हैंड राइटिंग में लिखना जिस से आपको अच्छे अंक मिल सकें और अगर आपको किसी और टीय में का पीडियाफ फाइल चाहिए तो आप स्क्रीन पर दिये गए नंबर से कांटेक्ट कर ले आपको मिल जाएंगे अगर इसकी अलाइवा टीय में क को लेकर कोई भी जानकारी आपको चाहिए तो इस नंबर पर कॉंटेक्ट करें वाटसप के जरिया अगर आप चाहे तो हमारे एक्सपोर्ट ट्राइटर के द्वारा आपका टीय में बनवा देंगे बना कर आपके एडरेस पर भेज देंगे मिनीमन चार्ज के रूप में आ वाटसप पर कॉंटेक्ट करने से आपको बहुत जल्द रिप्लाई मिलेगी और आपका जो भी प्रॉब्लम है सॉल्फ किया जाएगा यहां पर वीडियो खतम होता है प्लीज सैनल को लाइक करें और सर्सक्राइब करें ताकि नेक्स्ट वीडियो की जनकारी आपके मिलती है धन्यवाद इस्टुडेंट हाई एब्रिवन आपका एक न्यू वीडियो में श्वागत है आज की इस वीडियो में हम आपको इना यूएज बोर्ट क्लाश 12 का फुल सॉल्फ टियमे फाइल दिखाई जाएंगी यह वीडियो इना यूएज बोर्ट के सारे इस्टुडेंट के लिए है अगर आप यहां से देख कर टियमे बना रहा हैं तो आपको फुल मार्क्स मिलेंगे क्योंकि यह टीचर के द्वारा सॉल्फ कराये गए हैं अगर इस चैनल पर आप नए हैं तो प्लीस इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सश्क्राइब करें साथ में बेल आइकन को भी प्रेश करें ता लेकिन अगर आपको फुल सॉल्फ टीए में पीडिये फाइल में चाहिए तो आप स्क्रीन पर दिये गए नमबर पर कॉंटेक्ट करें आपको वहां से मिल जाएंगे तो चले इस्टूडेंट हम आपको वीडियो को श्टार्ट करते हैं आपको दिखाते हैं टीए में जब जब आप अपना question paper देखोगे तो वहाँ पर आपको दो जोड़ी करके मिलेंगे लेकिन आपको उनमेशे कोई एक करना होगा यह TMA आपको एक four size page में लिखना है और सबसे उपर subject और section लिख है उसके बाद आपको question लिखना है black pen से उसके नीचे answer blue pen से आपको TMA बनाते वक्त ध्यान रखना चाहिए आपका handwriting अच्छा हो और जहां पर question one खतम हो रहा है उसके कुछ line छोड़ कर आपको दुसरा question लिखना है जिससे teacher को समझने में आसानी हो जब आपको question का answer लिखना है तो उस हिसाब से आपको कुछ diagram भी बनाना पड़ता है page के जिस side white होते हैं वहां पर आप चाहें तो pencil से भी बना सकते हैं या फिर print निकाल कर भी लगा सकते हैं हम सारे question का answer इसमें कर देंगे बस आपका काम यही है अच्छे handwriting में लिखना जिससे आपको अच्छे अंक मिल सके और अगर आपको किसी और TMA का PDF फाइल चाहिए तो आप screen पर दिये गए नंबर से contact कर ले आपको मिल जाएंगी अगर इसकी अलाएवा TMA को लेकर कोई भी जानकारी आपको चाहिए तो इस नंबर पर contact करें WhatsApp के जरिया अगर आप चाहे तो हमारे export writer के द्वारा आपका TMA बनवा देंगे बना कर आपके address पर भेज देंगे minimum charge के रूप में आपका TMA रेडिक किया जाएगा और आपकी घर के address पर भिजवा देंगे इससे संबंदीत विसे जनकारी के लिए contact करें WhatsApp पर contact करने से आपको बहुत जल्द reply मिलेगी और आपका जो भी problem है solve किया जाएगा यहाँ पर वीडियो खतम होता है प्लीज सैनल को लाइक करें और सर्सक्राइब करें ताकि नेक्स्ट वीडियो की जनकारी आपके मिलती रहे धन्यवाद इस्टुडेंट हाई एब्रिवन आपका एक नियू वीडियो में श्वागत है आज की इस वीडियो में हम आपको NIOS Board Class 12 का फुल सॉल्फ टीय में वीडियो फाइल दिखाए जाएंगी ये वीडियो NIOS Board के सारे स्टुडेंट के लिए है अगर आप यहां से देखकर टीय में बना रहा हैं तो आपको फुल मार्क्स मिलेंगे क्योंकि ये टीचर के द्वारा सॉल्फ कराए गया है अगर इस चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सच्क्राइब करें साथ में बेल आइकन को भी प्रेश करें ताकि इस से रिलेटेड जितने भी वीडियो आएं उसकी जनकारी आपको मिलती रहा है इस चैनल पर सभी सब्जेक्ट के TMA बनवाए जाएंगे फ्री ओफ कोश्ट इस चैनल पर आपको सब कुस फ्री में मिलेगा लेकिन अगर आपको फूल सॉल्फ TMA PDF फाइल में चाहिए तो आप स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर कॉंटेक्ट करें आपको वहाँ से मिल जाएंगे तो चले इस्टूडेंट हम आपको वीडियो को स्टार्ट करते हैं आपको दिखाते हैं TMA जब आप अपना question paper देखोगे तो वहाँ पर आपको दो जोड़ी करके मिलेंगे लेकिन आपको उनमेशे कोई एक करना होगा यह TMA आपको A4 size page में लिखना है और सबसे उपर subject और section लिखे उसके बाद आपको question लिखना है black pen से उसके नीचे answer blue pen से आपको TMA बनाते हैं वक्त ध्यान रखना चाहिए आपका handwriting अच्छा हो और जहांपर question one खतम हो रहा है उसके कुछ line छोड़ कर आपको दूसरा question लिखना है जिससे teacher को समझने में आसानी हो जब आपको question का answer लिखना है तो उस हिसाब से आपको कुछ diagram भी बनाना पड़ता है page के जिस side white होते हैं वहाँ पर आप चाहें तो pencil से भी बना सकते हैं या फिर print ना निकाल कर भी लगा सकते हैं हम सारे question का answer इसमें कर देंगे बस आपका काम यही है अच्छे handwriting में लिखना जिससे आपको अच्छे अंक मिल सकें और अगर आपको किसी और TMA का PDF फाइल चाहिए तो आप screen पर दिये गए नमबर से contact कर ले आपको मिल जाएंगे अगर इसके अलाएवा TMA को लेकर कोई भी जनकारी आपको चाहिए तो इस नमबर पर contact करें वाटसप के जरिया अगर आप चाहे तो हमारे export writer के द्वारा आपका TMA बनवा देंगे बना कर आपके address पर भेज देंगे minimum charge के रूप में आपका TMA रेडिक किया जाएगा और आपकी घर के address पर भिजवा देंगे इससे संबंदीत विसे जनकारी के लिए contact करें वाटसप पर contact करने से आपको बहुत जल्द reply मिलेगी और आपका जो भी problem है solve किया जाएगा यहाँ पर विडियो खतम होता है please channel को like करें और subscribe करें ताकि next विडियो की जनकारी आपके मिलती रहे धन्यवाद इस्टुडेंट Hi everyone आपका एक न्यू विडियो में श्वागत है आज की इस विडियो में हम आपको NIOS Board Class 12 का full solve TMA PDF फाइल दिखाए जाएंगी यह विडियो NIOS Board के सारे इस्टुडेंट के लिए है अगर आप यहाँ से देख कर TMA बना रहा हैं तो आपको full marks मिलेंगे क्योंकि यह teacher के द्वारा solve कराए गया है अगर इस channel पर आप नए हैं तो please इस video को like करें और channel को subscribe करें साथ में bell icon को भी प्रेश करें ताकि इससे related जितने भी वीडियो आएं उसकी जानकारी आपको मिलती रहें इस channel पर सभी subject के TMA बनाए जाएंगे free of cost इस channel पर आपको सब कुस free में मिलेगा लेकिन अगर आपको full solve TMA PDF फाइल में चाहिए तो आप screen पर दिये गए number पर contact करें आपको वहाँ से मिल जाएंगे तो चले student हम आपको video को start करते हैं आपको दिखाते हैं TMA जब आप अपना question paper देखोगे तो वहाँ पर आपको दो जोड़ी करके मिलेंगे लेकिन आपको उन में शे कोई एक करना होगा यह TMA आपको A4 size page में लिखना है और सबसे उपर subject और section लिखे उसके बाद आपको question लिखना है black pen से उसके नीचे answer blue pen से आपको TMA बनाते वक्त ध्यान रखना चाहिए आपका handwriting अच्छा हो और जहां पर question 1 खतम हो रहा है उसके कुछ line छोड़ कर आपको दूसरे question लिखना है जिससे teacher को समझने में आसानी हो जब आपको question का answer लिखना है तो उस हिसाब से आपको कुछ diagram भी बनाना पड़ता है page के जिस side white होते हैं वहाँ पर आप चाहें तो pencil से भी बना सकते हैं या फिर print ना निकाल कर भी लगा सकते हैं हम सारे question का answer इसमें कर देंगे बस आपका काम यही है अच्छे handwriting में लिखना जिससे आपको अच्छे अंक मिल सकें और अगर आपको किसी और TMA का PDF फाइल चाहिए तो आप screen पर दिये गए नंबर से contact कर लें आपको मिल जाएंगे अगर इसकी अलाएवा TMA को लेकर कोई भी जानकारी आपको चाहिए तो इस नंबर पर contact करें WhatsApp के जरिया अगर आप चाहिए तो हमारे export writer के द्वारा आपका TMA बनवा देंगे बना कर आपके address पर भेज देंगे minimum charge के रूप में आपका TMA रेडिक किया जाएगा और आपकी घर के address पर भिजवा देंगे इससे संबंदीत विशेज जनकारी के लिए contact करें WhatsApp पर contact करने से आपको बहुत जल्द reply मिलेगी और आपका जो भी problem है solve किया जाएगा यहाँ पर वीडियो खतम होता है प्लीज चैनल को लाइक करें और सर्सक्राइब करें ताकि नेक्स्ट वीडियो की जनकारी आपके मिलती रहे धन्यवाद इस्टुडेंट आपका एक नियू वीडियो में श्वागत है आज की इस वीडियो में हम आपको NIOS Board Class 12 का फुल सॉल्फ TMA फाइल दिखाए जाएंगी ये वीडियो NIOS Board के सारे स्टुडेंट के लिए है अगर आप यहाँ से देख कर TMA बना रहा हैं तो आपको फुल मार्क्स मिलेंगे क्योंकि ये टीचर के द्वारा सॉल्फ कराए गया है अगर इस चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सच्क्राइब करें साथ में बेल आइकन को भी प्रेश करें ताकि इस से रिलेटेड जितने भी वीडियो आएं उसकी जानकारी आपको मिलती रहा है इस चैनल पर सभी सब्जेक्ट के टीय में बनवाए जाएंगे फ्री ओफ कोष्ट इस चैनल पर आपको सब कुस फ्री में मिलेगा लेकिन अगर आपको फूल सॉल्फ टीय में पीडिय फाइल में चाहिए तो आप स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर कॉंटेक्ट करें आपको वहाँ से मिल जाएंगे तो चले इस्टूडेंट हम आपको वीडियो को स्टार्ट करते हैं आपको दिखाते हैं टीय में जब आप अपना क्वेशन पेपर देखोगे तो वहाँ पर आपको दो जोड़ी करके मिलेंगे लेकिन आपको उनमेशे कोई एक करना होगा यह टीय में आपको एक फोर साइस पेज में लिखना है और सबसे उपर सब्जिक्ट और सेक्शन लिख है उसके बाद आपको कोश्चन लिखना है ब्लैक पैंसे उसके नीचे आंसर ब्लू पैंसे आपको टीय में बनाते वक्त ध्यान रखना चाहिए आपका हैंड राइटिंग अच्छा हो और जहां पर कोश्चन वन खतम हो रहा है उसके कुछ लाइन छोड़ कर आपको दुसरे कोश्चन लिखना है जिससे टीचर को समझने में आसानी हो जब आपको कुश्चन का अंसर लिखना है तो उस हिसाब से आपको कुछ डाइग्राम भी बनाना पड़ता है पेज के जिस साइड वाइट होते हैं वहाँ पर आप चाहें तो पैंसल से भी बना सकते हैं या फिर प्रेंट ना निकाल कर भी लगा सकते हैं हम सारे कुश्चन का अंसर इसमें कर देंगे बस आपका काम यही है अच्छे हैंड राइटिंग में लिखना जिससे आपको अच्छे अंक मिल सके और अगर आपको किसी और TMA का PDF फाइल चाहिए तो आप स्क्रीन पर दिये गए नंबर से कांटेक्ट कर ले आपको मिल जाएंगे अगर इसके अलाइव टी ए में को लेकर कोई भी जानकारी आपको चाहिए तो इस नंबर पर कांटेक्ट करें वाटसब के जरिया अगर आप चाहिए तो हमारे एक्सपोर्ट ट्राइटर के द्वारा आपका टी ए में बनवा देंगे बना कर आपके एडरेस पर भेज देंगे मिनिमन चार्ज के रूप में आपसे आपका टी ए में रेडिक किया जाएगा और आपकी घर के एडरेस पर भिजवा देंगे इससे संबंदीत विशेज जनकारी के लिए कॉंटेक करें वाटसब पर कॉंटेक करने से आपको बहुत जल्द रिप्लाई मिलेगी और आपका जो भी प्रॉब्लम है सॉल्फ किया जाएगा यहाँ पर वीडियो खतम होता है प्लीज चैनल को लाइक करें और सस्क्राइब करें ताकि नेक्स्ट वीडियो की जनकारी आपके मिलती रहे धन्यवाद इस्टुडेंट आपका एक नियू वीडियो में श्वागत है आज की इस वीडियो में हम आपको NIOS Board Class 12 का फुल सॉल्फ TMA पीडिया फाइल दिखाए जाएंगी ये वीडियो NIOS Board के सारे इस्टुडेंट के लिए है अगर आप यहां से देख कर TMA में बना रहा हैं तो आपको फुल मार्क्स मिलेंगे क्योंकि ये टीचर के द्वारा सॉल्फ कराए गया है अगर इस चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सच्क्राइब करें साथ में बेल आइकन को भी प्रेश करें ताकि इससे रिलेटेड जितने भी वीडियो आएं उसकी जनकारी आपको मिलती रहा है इस चैनल पर सभी सबजेक्ट के TMA बनवाए जाएंगे फ्री ओफ कोष्ट इस चैनल पर आपको सब कुस फ्री में मिलेगा लेकिन अगर आपको फूल सॉल्फ TMA PDF फाइल में चाहिए तो आप स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर कॉंटेक्ट करें आपको वहाँ से मिल जाएंगे तो चले student हम आपको वीडियो को स्टार्ट करते हैं आपको दिखाते हैं TMA जब आप अपना question paper देखोगे तो वहाँ पर आपको दो जोड़ी करके मिलेंगे लेकिन आपको उनमेशे कोई एक करना होगा यह TMA आपको A4 size page में लिखना है और सबसे उपर subject और section लिखे उसके बाद आपको question लिखना है black pen से उसके नीचे answer blue pen से आपको TMA बनाते हैं वक्त ध्यान रखना चाहिए आपका handwriting अच्छा हो और जहां पर question 1 खतम हो रहा है उसके कुछ line छोड़ कर आपको दुसरे question लिखना है जिससे teacher को समझने में आसानी हो जब आपको question का answer लिखना है तो उस हिसाब से आपको कुछ diagram भी बनाना पड़ता है page के जिस side white होते हैं वहां पर आप चाहें तो pencil से भी बना सकते हैं या फिर print निकाल कर भी लगा सकते हैं हम सारे question का answer इसमें कर देंगे बस आपका काम यही है अच्छे handwriting में लिखना जिससे आपको अच्छे अंक मिल सके और अगर आपको किसी और TMA का PDF फाइल चाहिए तो आप screen पर दिये गए नंबर से contact कर ले आपको मिल जाएंगी अगर इसके अलाएवा TMA को लेकर कोई भी जानकारी आपको चाहिए तो इस नंबर पर contact करे WhatsApp के जरिया अगर आप चाहे तो हमारे export writer के द्वारा आपका TMA बनवा देंगे बना कर आपके address पर भेज देंगे minimum charge के रूप में आपसे आपका TMA रेडिक किया जाएगा और आपकी घर के address पर भिजवा देंगे इससे संबंदीत विसे जनकारी के लिए contact करे WhatsApp पर contact करने से आपको बहुत जल्द reply मिलेगी और आपका जो भी problem है solve किया जाएगा यहाँ पर वीडियो खतम होता है प्लीज चैनल को लाइक करे और subscribe करे ताकि next वीडियो की जनकारी आपके मिलती रहे धन्यवाद इस्टुडेंट Hi everyone आपका एक नियू वीडियो में श्वागत है आज की इस वीडियो में हम आपको NIOS Board Class 12 का full solve TMA video file दिखाए जाएंगी यह वीडियो NIOS इस वीडियो के सारे इस्टुडेंट के लिए है अगर आप यहां से देख कर TMA बना रहा है तो आपको full marks मिलेंगे क्योंकि यह teacher के द्वारा solve कराये गए है अगर इस चैनल पर आप नए है तो please इस वीडियो को like करे और चैनल को subscribe करे साथ में bell icon को भी प्रेश करें ताकि इससे related जितने भी वीडियो आए उसकी जनकारी आपको मिलती रहे इस चैनल पर सभी subject के TMA बनाए जाएंगे free of cost इस चैनल पर आपको सब कुस free में मिलेगा लेकिन अगर आपको full solve TMA PDF file में चाहिए तो आप screen पर दिये गए number पर contact करें आपको वहाँ से मिल जाएंगे तो चले student हम आपको video को start करते हैं आपको दिखाते हैं TMA जब आप अपना question paper देखोगे तो वहाँ पर आपको दो जोड़ी करके मिलेंगे लेकिन आपको उनमें शे कोई एक करना होगा यह TMA आपको A4 size page में लिखना है और सबसे उपर subject और section लिखे उसके बाद आपको question लिखना है black pen से उसके नीचे answer blue pen से आपको TMA बनाते वक्त ध्यान रखना चाहिए आपका handwriting अच्छा हो और जहां पर question 1 खतम हो रहा है उसके कुछ line छोड़ कर आपको दूसरा question लिखना है जिससे teacher को समझने में आसानी हो जब आपको question का answer लिखना है तो उस हिसाब से आपको कुछ diagram भी बनाना पड़ता है page के जिस side white होते हैं वहाँ पर आप चाहें तो pencil से भी बना सकते हैं या फिर print ना निकाल कर भी लगा सकते हैं हम सारे question का answer इसमें कर देंगे बस आपका काम यही है अच्छे handwriting में लिखना जिससे आपको अच्छे अंक मिल सके और अगर आपको किसी और TMA का PDF फाइल चाहिए तो आप screen पर दिये गए number से contact कर ले आपको मिल जाएंगे अगर इसकी अलाएवा TMA को लेकर कोई भी जनकारी आपको चाहिए तो इस number पर contact करें WhatsApp के जरिया अगर आप चाहे तो हमारे export writer के द्वारा आपका TMA बनवा देंगे बना कर आपके address पर भेज देंगे minimum charge के रूप में आपका TMA रेडिक किया जाएगा और आपकी घर के address पर भिजवा देंगे इससे संबंदीत विसेज जनकारी के लिए contact करें WhatsApp पर contact करने से आपको बहुत जल्द reply मिलेगी और आपका जो भी problem है solve किया जाएगा यहाँ पर वीडियो खतम होता है प्लीज सैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें ताकि नेक्स्ट वीडियो की जनकारी आपके मिलती रहे धन्यवाद इस्टुडेंट आपका एक न्यू वीडियो में श्वागत है आज की इस वीडियो में हम आपको NIOS Board Class 12 का Full Solve TMA PDF फाइल दिखाई जाएंगी ये वीडियो NIOS Board के सारे स्टुडेंट के लिए है अगर आप यहां से देख कर TMA में बना रहा हैं तो आपको Full Marks मिलेंगे क्योंकि ये टीचर के द्वारा Solve कराए गया है अगर इस चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करे और चैनल को सच्क्राइब करे साथ में बेल आइकन को भी प्रेश करे ताकि इससे रिलेटेड जितने भी वीडियो आएं उसकी जानकारी आपको मिलती रहा है इस चैनल पर सभी सबजेक्ट के TMA बनवाए जाएंगे इस चैनल पर आपको सब कुस फ्री में मिलेगा लेकिन अगर आपको फूल सॉल्फ TMA PDF फाइल में चाहिए तो आप स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर कॉंटेक्ट करें आपको वहाँ से मिल जाएंगे तो चले स्टूडेंट हम आपको वीडियो को वीडियो को स्टार्ट करते हैं आपको दिखाते हैं TMA जब आप अपना कोईशन पेपर देखोगे तो वहाँ पर आपको दो जोड़ी करके मिलेंगे लेकिन आपको उनमेशे कोई एक करना होगा यह TMA आपको एक फॉर साइस पेज में लिखना है और सबसे उपर सब्जिक्ट और सेक्षन लिखे उसके बाद आपको कोईशन लिखना है ब्लैक पैंसे उसके नीचे आंसर ब्लू पैंसे आपको TMA बनाते वक्त ध्यान रखना चाहिए आपका हैंड राइटिंग अच्छा हो और जहां पर कोईशन वन खतम हो रहा है उसके कुछ लाइन छोड़ कर आपको दुसरे कोईशन लिखना है जिससे टीचर को समझने में आसानी हो जब आपको कोईशन का अंसर लिखना है तो उस हिसाब से आपको कुछ डाइग्राम भी बनाना पड़ता है पेज के जिस साइड वाइट होते हैं वहाँ पर आप चाहें तो पैंसल से भी बना सकते हैं या फिर प्रेंट निकाल कर भी लगा सकते हैं हम सारे कुछन का अंसर इसमें कर देंगे बस आपका काम यही है अच्छे हैंड राइटिंग में लिखना जिस से आपको अच्छे अंक मिल सकें और अगर आपको किसी और TMA का PDF फाइल चाहिए तो आप स्क्रीन पर दिये गए नंबर से कॉंटेक्ट कर ले आपको मिल जाएंगे अगर इसके अलाएवा TMA को लेकर कोई भी जानकारी आपको चाहिए तो इस नंबर पर कॉंटेक्ट करें वाटसब के जरिया अगर आप चाहे तो हमारे एक्सपोर्ट ट्राइटर के द्वारा आपका TMA बनवा देंगे बना कर आपके एडरेस पर भेज देंगे मिनिमन चार्ज के रूप में आपसे आपका TMA मेरे डिक किया जाएगा और आपकी घर के एडरेस पर भिजवा देंगे इससे संबंदीत विसेज जनकारी के लिए कॉंटेक्ट करें वाटसब पर कॉंटेक्ट करने से आपको बहुत जल्द रिप्लाई मिलेगी और आपका जो भी प्रॉब्लम है, सॉल्फ किया जाएगा यहाँ पर विडियो खतम होता है प्लीज सैनल को लाइक करें और सर्सक्राइब करें ताकि नेक्स्ट विडियो की जनकारी आपके मिलती रहे धन्यवाद इस्टुडेंट आपका एक न्यू विडियो में श्वागत है आज की इस विडियो में हम आपको NIOS Board Class 12 का फुल सॉल्फ TMA विडियो फाइल दिखाए जाएंगी यह विडियो NIOS Board के सारे इस्टुडेंट के लिए है अगर आप यहाँ से देख कर TMA बना रहा हैं तो आपको फुल मार्क्स मिलेंगे क्योंकि यह टीचर के दौरा सॉल्फ कराये गए हैं अगर इस चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज इस विडियो को लाइक करें और चैनल को सश्क्राइब करें साथ में बेल आइकन को भी प्रेश करें ताकि इससे रिलेटेड जितने भी विडियो आएं उसकी जानकारी आपको मिलती रहे इस चैनल पर सभी सब्जेक्ट के टीए में बनवाए जाएंगे फ्री ओफ कोष्ट इस चैनल पर आपको सब कुस फ्री में मिलेगा लेकिन अगर आपको फुल सॉल्फ टीए में पीडिये फाइल में चाहिए तो आप स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर कॉंटेक्ट करें आपको वहाँ से मिल जाएंगे तो चले स्टूडेंट हम आपको विडियो को विडियो को स्टार्ट करते हैं आपको दिखाते हैं टीए में जब आप अपना कोईशन पेपर देखोगे तो वहाँ पर आपको दो जोड़ी करके मिलेंगे लेकिन आपको उनमेशे कोई एक करना होगा यह टीए में आपको एक फोर साइस पेज में लिखना है और सबसे उपर सब्जिक्ट और सेक्षन लिखे उसके बाद आपको कोईशन लिखना है ब्लैक पैंसे उसके नीचे आंसर ब्लू पैंसे आपको टीए में बनाते वक्त ध्यान रखना चाहिए आपका हैंड राइटिंग अच्छा हो और जहां पर कोईशन वन खतम हो रहा है उसके कुछ लाइन छोड़ कर आपको दुसरे कोईशन लिखना है जिससे टीचर को समझने में आसानी हो जब आपको कोईशन का अंसर लिखना है तो उस हिसाब से आपको कुछ डाइग्राम भी बनाना पड़ता है पेज के जिस साइड वाइट होते हैं वहाँ पर आप चाहें तो पैंसल से भी बना सकते हैं या फिर प्रिंट ना निकाल कर भी लगा सकते हैं हम सारे कुछन का अंसर इसमें कर देंगे बस आपका काम यही है अच्छे हैंड राइटिंग में लिखना जिस से आपको अच्छे अंक मिल सकें और अगर आपको किसी और TMA का PDF फाइल चाहिए तो आप स्क्रीन पर दिये गए नंबर से कांटेक्ट कर ले आपको मिल जाएंगे अगर इसके अलाएवा TMA को लेकर कोई भी जनकारी आपको चाहिए तो इस नंबर पर कांटेक्ट करें वाटसब के जरिया अगर आप चाहे तो हमारे एक्सपोर्ट ट्राइटर के द्वारा आपका TMA बनवा देंगे बना कर आपके एडरेस पर भेज देंगे मिनिमन चार्ज के रूप में आपसे आपका TMA रेडिक किया जाएगा और आपकी घर के एडरेस पर भिजवा देंगे इससे संबंदीत विसेज जनकारी के लिए कांटेक्ट करें वाटसब पर कांटेक्ट करने से आपको बहुत जल्द रिप्लाई मिलेगी और आपका जो भी प्राब्लम है, सॉल्फ किया जाएगा यहाँ पर वीडियो खतम होता है, प्लीज सैनल को लाइक करें और सर्सक्राइब करें ताकि नेक्स्ट वीडियो की जनकारी आपके मिलती रहे, धन्यवाद स्टुडेंट